Welcome to Neha unique kitchen. आज हम बनाएंगे winter SPECIAL kasturi doodh। आप इसे डेजर्ट के जैसा भी सर्व कर सकते हैं। ये हाफ लीटर मिल्क है। सबसे पहला मिल्क में हम बॉईल ले लेंगे। लास्ट में ये मिल्क इतना थिक हो जाता है और टेस्ट तो इसका इतना मज़े का लगता है। ये देखिए मिल्क में बॉईल आ गया है और साइड में जो मलाई होती है उसे भी हम इस तरह से निकाल देंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे पिंच ऑफ saffron, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पे हम डाल रहे हैं वन फोर्थ टी स्पून के करीब इलायची पाउडर। इससे खुशबू और इसका टेस्ट डबल हो जाता है। इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से बॉईल ले लेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे टू पीस खजूर के। आप इसे स्लाइस भी कट कर सकते हैं या फिर क्रश भी कर सकते हैं। ये मैंने क्रश करके डाल दिया है क्योंकि जब ये गर्म दूध में जाएंगे तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। देखिए स्पून की मदद से इसे हम इस तरह से भी अच्छे से प्रेस कर सकते हैं क्योंकि ये गर्म दूध में सॉफ्ट हो जाते हैं। ये दूध में एकदम घुल जाते हैं और इसका टेस्ट तो इतना मज़े का आता है। इसमें सब हेल्दी चीज़ का यूज़ होगा। बस आप शुगर के बदले इसमें जैगरी का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए इसमें हम डाल देंगे वन एंड हाफ स्पून शुगर। अगर आपको ज़्यादा हेल्दी बनाना है तो आप इसमें जैगरी या हनी का भी यूज़ कर सकते हैं। शुगर आप बैलेंस रखें क्योंकि इसमें हमने खजूर भी डाले हैं। स्पून को हम इस तरह से चलाते रहेंगे। देखिए मिल्क हमारा थिक होना स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे हम डाल रहे हैं ड्राई फ्रूट का क्रश। आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं जो आपको पसंद है। यहाँ पे मेन इंग्रेडिएंट्स है जावित्री। जावित्री का छोटा सा पीस लेंगे, उसे हम हाथों से क्रश कर देंगे इस तरह से और फिर इसमें ऐड कर देंगे। ये फ्लेवर बहुत ही मज़े का है। मिल्क की खुशबू और मिल्क का टेस्ट पूरा डिफरेंट हो जाता है जावित्री डालने के बाद में। आप देख सकते हैं खजूर भी हमारी दूध में डिज़ोल्व हो गई है। साइड में हम जो मलाई होती है उसे भी इस तरह से निकालते रहेंगे। लास्ट में आप इसका लुक देखें कितना मज़े का है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ में इसे शेयर करें। देखिए मिल्क हमारा रेडी हो गया है। आप चाहे तो इसे थोड़ा थिक कर सकते हैं या फिर इसी तरह से रखें, लेकिन इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाएं। विंटर में बहुत मज़ा आएगा आपको। गरम गरम ये kasturi doodh आप पिए। अगर आप इसे थोड़ा सा थिक कर देंगे तो ये kasturi rabdi बन जाएगी। ये देखिए कितना मज़े का थिक हो गया है।
इसे आप स्पून के साथ में भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही मज़े का है, आप इसे ज़रूर बनाएं। अगर आप किसी को भी ये मिल्क सर्व करोगे तो उनको बहुत मज़ा आएगा। इसका टेस्ट ही बिल्कुल डिफरेंट है दूसरे मसाला दूध से। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी मैं आपके लिए लेके आऊँ। अब देख सकते हैं हमने हाफ लीटर मिल्क को वन ग्लास कस्तूरी दूध बना दिया है। इतना थिक हमने ये बनाया है और बहुत अच्छा है। इसे आप ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इसे आप स्पून के साथ में भी इंजॉय करते हैं। इतना थिक और इतना मज़े का है। Thank you so much for watching. Stay safe, stay healthy. See you in next video. Bye.